बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मुदस्सर हुसैन। आज हम एम एस Word के अंदर Table को Insert करना सीखेंगे।
सबसे पहले दोस्तों आ, मेरा चैनल जिस दोस्त ने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके।
Table क्या चीज़ है और हम Table का इस्तेमाल क्यों करते हैं? सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Table क्या चीज़ है। Table कतारों और कालमों का मजमुआ है। हर कतार में मुख्तलिफ़ सेल्स होते हैं जिनको जिनमें आप डाटा को बेहतर अंदाज़ में टाइप या ऐड कर सकते हैं। अब हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। सबसे पहले हम एम एस Word की फ़ाइल को ओपन करेंगे। उस जगह पर क्लिक करेंगे जिस जगह पर हमने Table को Insert करना है जी। सबसे पहले होम के बटन के साथ ही Insert का बटन है। Insert के बटन के बिल्कुल नीचे Table का एक बटन बना हुआ है। Table के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक Table बार ओपन होगी। ये Microsoft Word 2007 से लेकर 2010, 13, 16, 19 इनमें ये ऑप्शन मौजूद है कि आप कर्सर को घुमाएं तो साथ साथ आपका Table भी बनता जा रहा होता है। इन चीज़ों को column कहते हैं, इन चीज़ों को column कहते हैं और नीचे के अगर कर्सर को लेके आएंगे तो उनको हम रो कहते हैं। अभी हम देखेंगे कि इसमें हमने Table को Insert करना है। Insert कैसे करेंगे? हमने Table को Insert करने के लिए हमने इसके ऊपर क्लिक किया। जितने columns हमें रो चाहिए और कितने column हमें चाहिए हैं उसके लिए हम माउस के ऊपर क्लिक करेंगे। माउस के साथ क्लिक करेंगे, कर्सर को घुमाएंगे तो ये देखें कि Table एक Insert हो चुकी हुई है। Table को Table Insert हो चुकी है। एक तरीकाकार इसका Table को Insert करने का ये था और दूसरा तरीकाकार ये है कि हमने Insert के बटन को क्लिक किया, Table के बटन को क्लिक किया, Insert a table, Insert a table को क्लिक करेंगे तो ये एक Table बार ओपन होगी। आ, उसमें सबसे पहले वो नंबर ऑफ़ column पूछ रहा है और उसके बाद नंबर ऑफ़ रो का पूछ रहा है। नंबर ऑफ़ column में हम नंबर ऑफ़ column को सिलेक्ट करेंगे।
फोर columns हैं और टू रोज़ चाहिए हमें। और ये फिक्स्ड कॉलम की विड्थ को ऑटोमेटिकली किया जा सकता है या इधर से इसको चेंज भी किया जा सकता है जी। ठीक है, अब हम ओके करेंगे तो ये आ, हमने चार कॉलम को सिलेक्ट किया था और टू रोज़ को सिलेक्ट किया था, ये भी Insert हो चुका हुआ है Table जी। अगर इसके साथ हमने रो को Insert करना है तो उसके लिए हम टैब के बटन को प्रेस करेंगे। एक तरीका कार ये है कि टैब के बटन को प्रेस करेंगे और रो Insert हो जाएगी। और दूसरा तरीका कार ये है कि आ, हमने माउस की Right click की और Insert के बटन के ऊपर क्लिक किया और रो बिलो के ऊपर क्लिक क्लिक करेंगे तो ये रो Insert हो जाएगी। और अगर हम चाह रहे हैं जी इस कॉलम से ऊपर इस रो को Insert किया जाए तो सेम Right click करेंगे और रो अबव को Insert करेंगे तो उसके ऊपर भी रो Insert हो जाएगी जी। और इसके साथ साथ हम अगर कॉलम को ऐड करना चाहें, हम चाह रहे हैं कि इस कॉलम के साथ जिसमें हमारा कर्सर है इस कॉलम के साथ लेफ़्ट साइड पर कॉलम को ऐड किया जाए तो Right click करेंगे, माउस की Right click की, Insert किया और हम चाह रहे हैं कि लेफ़्ट साइड पर इसका कॉलम ऐड हो जाए तो लेफ़्ट Insert लेफ़्ट करेंगे तो इसके लेफ़्ट साइड पर कॉलम ऐड हो जाएगा। और अगर हम चाह रहे हैं जी इसके इसी कर्सर के लेफ़्ट राइट साइड पे भी एक Insert column हो जाए तो Right click किया, माउस की Right click करेंगे और Insert के बटन पर क्लिक करेंगे। आ, उसके बाद सॉरी इसके Insert के बटन पर क्लिक करेंगे और insert column to right to the right side to the right side पे क्लिक करेंगे तो वो राइट कॉलम ऐड हो चुका है जी। ठीक है जी। आ, ये ये कॉलम Table में कॉलम को Insert करने का और रो को Insert करने का तरीकाकार यही था। और इसी तरह इसके साथ साथ अगर हम रो को डिलीट करने के लिए रो को डिलीट करने के तरीकाकार देखते हैं। सबसे पहले हम कॉलम पे कुछ एंट्रीज करेंगे। कॉलम में हमने एंट्रीज की हैं। अब हम चाह रहे हैं कि ये कॉलम या ये रो जो है ना इसको सिलेक्ट करेंगे और इसको हम डिलीट करना चाह रहे हैं। हमने सबसे पहले इसको सिलेक्ट किया, उसके बाद इस माउस की Right click करेंगे और डिलीट सेल का बटन पर क्लिक करेंगे। हमने रो को डिलीट करना है तो एंटर डिलीट एंटर रो को क्लिक करेंगे, ओके का बटन करेंगे तो वो रो डिलीट हो चुकी हुई है जी। और अगर हमने कॉलम को डिलीट करना चाह रहे हैं तो हम सबसे पहले जो कॉलम हमने डिलीट करना है उसको हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद डिलीट कॉलम करेंगे। डिलीट कॉलम को सिलेक्ट करेंगे तो वो कॉलम हमारा डिलीट हो चुका हुआ है जी। ठीक है जी। और एक तरीकाकार ये था। दूसरा तरीकाकार ये है कि हम Table के लेआउट के ऊपर भी जाएंगे, उसके थ्रू भी हम इसको रेज़ कर सकते हैं। लाइक हमने ये कॉलम दो इनमें से एक सेल बनाना है तो उसके लिए हम रेज़र का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। रेज़र के साथ हम क्लिक करेंगे तो ये देखिएगा जी एक सेल बन चुका हुआ है जी, ठीक है। और अगर हम एक तरीकाकार ये था और दूसरा ये था कि अगर हम होम के बटन पे क्लिक करें और मर्ज का बटन एक आता है जी, Right click करें तो मर्ज का सेल का आता है, मर्ज सेल करेंगे तो वो सेल एक दूसरे में मर्ज हो जाएगा जी, ठीक है जी। और उसके साथ साथ हम Table का देखते हैं जी, Table का डिज़ाइन कैसे किया जाता है। क्लिक किया, ऊपर लेआउट पर गए, डिज़ाइन पर क्लिक किया तो ये Table के डिज़ाइंस बन रहे हैं जी। इसमें कलर्स भी हैं, डिफरेंट शेप्स भी हैं और डिफरेंट डिज़ाइंस हैं। जो डिज़ाइंस लाइक हो, जो पसंद हो, according to statement, according to statement जो भी डिज़ाइन आपको रिक्वायर होगा उसी को आप सेलेक्ट करके चेंज भी कर सकते हैं जी। ठीक है दोस्तों, आज हमने सीखा है Table को Insert कैसे किया जाता है और साथ साथ Table को, Table के सेल को, सेल को के सेल में मर्ज कैसे किया जाता है और साथ साथ हमने सीखा है रो को Insert कैसे किया जाता है और रो को डिलीट करने का तरीकाकार हमने सीखा है और साथ साथ हमने column को Insert करने का तरीकाकार सीखा है और साथ ही column को डिलीट करने का तरीकाकार भी हमने सीखा है। बाज़ दफ़ा होता यह है कि हम किसी इमेज को सेट करना चाह रहे होते हैं, इमेज को, तो वो इमेज अपनी प्रॉपर प्लेस पर नहीं आ रही होती, तो वो उसके लिए भी हम Table को Insert करते हैं। Table को Insert करने के बाद लाइक हमने दो column चाह रहे हैं कि राइट साइड पर या लेफ़्ट साइड पर हमारी कोई इमेज आ जाए, तो उसको, उसके लिए हम इमेज को पहले Insert करेंगे। सबसे पहले तो हमने Table को Insert किया। Table को Insert करने के बाद जिस प्लेस पर हम चाह रहे हैं कि इमेज इस पर सेट हो जाए, तो उसके लिए हम उसको Table को Insert करेंगे। लाइक हम विदाउट Table को एक दफ़ा पिक्चर्स को सिलेक्ट करके देखते हैं, निकाल ओपन करके देखते हैं। लाइक ये एक इमेज है तो इसको हमने Insert किया, तो ये देखें जी, अगर हम इसको राइट साइड पर लेके जाना चाह रहे हैं तो ये प्रॉपर राइट साइड पर नहीं जाएगी। अगर हम चाह रहे हैं कि इसके दरमियान में ये आए तो साथ साथ इसके टेक्स्ट भी कुछ लिखा जाए। हमने इसी को Insert किया, इमेज आ गई है और इसके साथ ये टेक्स्ट भी लिखा जा रहा है। बाज़ दफ़ा कोरल ड्रा नहीं होता तो हम एम एस Word के ऊपर काम को करना चाह रहे होते हैं, तो इसी तरीके से हम काम को कंप्लीट कर सकते हैं जी।
इसमें इमेज के साइज़ को कम और ज़्यादा भी किया जा सकता है, उसके लिए कोई इतनी परेशानी वाली बात नहीं है। हम जितना चाहें इसको साइज़ को कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ साथ हम चाह रहे हैं कि ये table के अंदर ही Insert हो जाए। और उसके साथ हमने जब ये सारी चीज़ें ऐड कर ली तो अब हम चाह रहे हैं कि ये रो जो है ना, इसके साथ जो बॉर्डर लाइन है table की वो नज़र ना आए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे जी, ये बॉर्डर लाइन पे क्लिक किया, बॉर्डर्स के बटन के ऊपर नो बॉर्डर लाइन करेंगे तो ये देखिए जी कि इमेज के साथ हमारा टेक्स्ट भी लिखा हुआ आ रहा है और इमेज की चीज़ें साथ साथ इमेज भी आ रही है जी। और इसी तरह इसको हम अगर नेक्स्ट इसमें ऐड करना चाहें तो column को पहले हम सबसे पहले बॉर्डर को हाईलाइट करेंगे और उसके बाद फिर इसको Insert कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, इसको मर्ज भी कर सकते हैं। ये सारी ऑप्शंस हमारे पास मौजूद होती हैं जी। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह जी।